किसान भाईयों आज हम सर्सों की फसल में लगने वाले प्रमुक कीट मोयला की बात करने वाले हैं इस कीट को मोयला एफिड माहू के नाम से जाना जाता है यह है बहुती सुक्ष्म हरे पिले रंग का रस्चूसने वाला कीड़ा है जो कि इस सर्सों की फसल को बहुत नुक्सान पहुचाता है पोदों का रस्चूस कर पोदे को कमजोर कर देता है और इससे उपज और दाने का आकार छोटा रह जाता है यह कीट पोधों के कोमल भागों में पत्तियों साखाओं के निचली सतह पर जुन्ड में चिपक कर रहता है और इस कीट के नियंतरन समय पर किया जाना आवश्यक है और उसके लिए सरप्रथम्तो करसक को खेत का ब्रह्म बना आवश्यक है क्योंकि यह कीड़ा सबसे पहले खेत के सीमावर्ती पोधों पर पहले आता है क्योंकि यह कीट बाहर के खेतों अन्य पोधों फसलों से खेत में प्रवेस करता है तो सबसे पहले सीमावर्ती पोधों में आता है तो यदि क्रसक सीमावर्ती पोधों का ब् कर देना भी फसल के में इस कीड़े से बचा जा सकता है फिर भी अगर यह कीट खेत में लग जाता है तो किसी साखा पर 10 सेंटिमेटर क्षेतर में अगर 20 से 25 कीट एक साथ पाए जाएं इसका मतलब अब रासाइनी कीट नासकों का प्रियोग किया जाना आवश्यक है तो एसी अवस्था में जो है तीन चार दवाइयों के नाम में किसानों बता रहा हूं इन दवाइयों में से किसी एक दवा का आप छिरकाओ करके इस कीट से बच सकते हो सबसे पहली दवा का नाम बता रहा हूं में डाय मेथोईट नाम की दवा आती है 30 EC इसका 800 55 ml प्रति हेक्टर की दर से चिरकाओ कर सकते हैं अथ्वा मिथाइल डेमेटोन 20 EC 20 EC 1 लेटर प्रति हेक्टर की दर से चिरकाओ कर सकते हैं अथ्वा इमीडा क्लोप्रिड नाम की दवा आती है इसका 20 गराम प्रति हेक्टर की दर से चिरकाओ करके इस कीड़े से बचा जा सकता है एक नीम आधारी बायो पेस्टिसाइड भी है उसका मतलब 5% सथ का नीम की निवोली का 5% सथ का छिड़काओ करके भी इस कीट से बचा जा सकता है इस प्रकार से किसान भायो ये प्रियोग करके इस कीट से बचकर अपनी सरसों की फसल की अच्छी उपज प्राप्त कर सकते हैं